Hello friends, कैसे हैं आप सब तो जैसे आप से को पता होगा कि पूरे Mumbai University का सबसे famous crash course for semester 3 launch हो चुका है, जिसे आप करके 10 out of 10 point आला सकते हैं, क्योंकि हमारे crash course के बाहर का एक भी questions आपको examen देखने को नहीं मिलेगा, तो पूरा crash course का link description box, comment box में दिया गया है, लेकिन ये video में आपको बत है, ये मैं इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ, इसे बताना चाहूंगा दोस्तों, most expected question M3 का, क्या exactly आगा, उसका solution के साथ, सारी PDF हमने upload कर रहे है, आपको कोई भी book खुमोच कर वगरा, कुछ देखने की जूरूत नहीं है, limited questions करके आप जाएंगे 10 out of 10, 10 out of 10 point आप exam में score कर स 90% accuracy के साथ बता रहा हूँ, 90% से जादा ही questions आप देखने को बिलेंगे, और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, सारा solution हम प्रवाइट करने किसी भी subject के लिए आपको कोई भी book देखने के आपर जूरत नहीं पड़ेगी, और ये बिना समय गवाय में आपको बताता हूँ कि M3 क पूरी strategy दोस्तों, आपको मैं exact accurate जो 99% यहाँ पे model paper हमने हमार expert team ने बनाया है, उसके जरी मैं आपको समझाना चाहूँगा, ये model paper आपको हमारे whatsapp group पे मिल जाएगा, जिसकी link जो है इसी video के description box में दी गई है, 3-4 group की link दी गई होगी, कोई भी एक group जो खा दी होगा, question exam में देखने को मिलेगा, उसके बाहर आपको कुछ भी पढ़ने की जूरत नहीं है, और question के साथ हमने solution भी आपको दे रखा है, कहीं और आपको refer करने कोई book जूरत नहीं पढ़ेगी, सो दोस्तो आईए, मैं आपको समझा देता हूँ कि सबसे जो बड़ी mistake list करते हैं, क्यों maximum लोगो केटी रगता है, वो है दोस्तो linear follow करना, किसी भी chapter को अगर आप linear follow करने, तो पहले मैं पूरा lap class पढ़ लो, फिर inverse lap class पढ़ लो, फिर मैं 4 year पढ़ लो, ऐसा अगर आप sequence follow करत pattern को पहले आप समझे है, कि वो, अगर आपको ये m3 का exam, जो है, अच्छे score करना है, तो भाई, पूरा chapter पढ़ने की जूरूत नहीं है, देखो कि उस chapter से marks का distribution किस किस topic को दिया गया है, for example, अगर मैं laplace transform की बात करूँ, अगर मैं बात करूँ laplace transform की, तो इसका distribution कुछ इस तरह है, कि question number one में, एक basic question laplace transform का आपको यहां पर देखने को मिलेगा, आप बोलोगे सारी basic question का मतलब क्या हो, मैं आपको भी समझाता हूँ, उसी तरह दोस्तों के हम लोग देखे, question number two, three, four, five, पर यहां पर हम लोग देखे, तो एक laplace transform से उसको questions आएगा, जिसमें t-raise to n, e-raise to मैं बात करें, inverse laplace, तो एक question उसे convolution का हमेशा fix ही है, कि convolution पर एक question आएगा ही आएगा, इसी तरह दोस्तों हम लोग बात करें, partial fraction based के जरी हम जो inverse laplace find करते हैं, उसके question आता ही आता है, आप बोलोगे सार, यह इसके जरी हम preparation कैसे करें, topic पता चल गया, तो देखो भी मैं आप आपको सब्सक्राइब है, listen, जैसे अब हम लोग को सबसे बेल यह समझना है, कि question number one जो होता है, वो compulsory होता है, उसमें कोई option नहीं होता है, आपको, जो है वो सारे question यहाँ पर attend करने होते है, right, तो इसलिए आप कोई chapter गर skip कर रहे है, तो जहान रखो कि उस chapter का वो part skip मत करो, जो 100% exam है, जैसे कोई complex variable को लगए skip कर रहे है, तो at least basic question कर लो, आप बलोगे सब basic question कहां से करे, जैसे आपने यहाँ पर link दिया है, कि basic question और laptop transform, आपकी पूरी preparation को दोस्तों एकदम easy बनाने के लिए, मैंने पहले आपको कहा था, कि Mumbai University के लगबख सारे college के विच्छे हमारे पा 5 marks का यहाँ पर laplace transform का question आने वाला है, तो laplace transform section में आप जाएए, वहाँ पर पहली जो PDF है, जिसका title अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो laplace 5 marks question on it solution, ठीक है, यहाँ पर पहला जो यहाँ पर question दे रखा है, जो 5 marks आप पूछा सकता है, फिर दूसरा तीसरा ऐसे हमने questions दे र आपको उस PDF से मिल जाएगा, इसी तरह दोस्तों कर अपनों laplace transform से देखें, तो total 3 questions आने की probability, 4 भी हो सकता है, लेकि minimum 3 यहाँ पर मैंने जो भी paper model paper बनाया है, यह minimum को लेकर बनाया है, ठीक है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों कि आपको 1 question 6 marks का देखने को क्लिक करना है, और laplace transform 8 marks question पर क्लिक करना है, तो आपको समझ जाएगा कि जैसे मैं कहने कहा integration of the questions, तो वो किस तरह के आपको देखने को मिलेगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो सारे integration of the questions आपको हमने डाल रखें, ठीक है, तो यह मैंने आपको बताया कि किस तरह आपको prepare करना है, with our pdfs, अगर आप खुद से prepare कर रहे हैं, वो भी मैं आपको बता दू, अगर आप अच्छे score करना चाहते हैं, तो पहले यह 3 chapter perfectly लिख-लिख के practice कीजिए, उपर-उपर से देख के नहीं, और वो chapters है, laplace transform, inverse laplace transform, and complex variable, ठीक है, यह 3 chapter आपको जो है, बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, कि बात के chapter जो है, वो आप जो है, पीडियाप के according यह सा, distribution उसमें selective topics करें, जैसे for example, कोई अगर यहाँ पर 4-year transform पढ़ रहा है, तो वो यहाँ पर mark distribution के according, selective questions है, वो कर सकता है, for example, अगर वो यहाँ पर लोग देखे कि एक question half range, sign and cosine series पर 100% पूछा जाएगा, त चाहे तो वस उस particular topic को यहाँ पर कर सकता है, तो वैसे मैं M3 में बहुत सारे वीडियो से लाने वाला हूँ, important important questions की live भी लेने वाला हूँ, लेकिन आपको मैं यहाँ पर यह model paper जो है, इसको आप एक बार access कर लीजिए, मतलब WhatsApp group से download कर लीजिए, और chapter wise जो distribution है topic का, उसे देख और दूसरा जो सो partial fraction, यह 100% fix है कि यह दो topic आने ही आने है, तो आप देखिए, यहाँ पर 6 marks और यहाँ पर 6 to 12 marks आपको ऐसे ही मिल जाएगा, जिना ज्यादा कुछ महिनद केई, वही अगर आप inverse lap last पूरा लेकर किसी बैक करते हैं, अब देखिए, बहुत ज्यादा time consuming होगा तो selective आपको study करनी है, तो chapter पर जाएए, और वो chapter के selective topics को जो है, इस marks distribution का according प्रिपार कीजिए, अर्योगेटिंग, तो वैसे दोसरे हम लोग बात करें, four year transform की, तो four year transform में आपको एक question zero से two pi range में आपको देखने को मिलेगा, eight marks का, और एक question आपको आपको देखने को मिलेगा, minus L से L और zero से L के बीच में, तो यहाँ पे L वाले भी questions आपने देखे होंगे, नहीं देखे, इसकी PDF में ने दे रखे, तो आप बस यहाँ में marks देखते जाहिए, मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है, eight marks, six marks, और इसके बाद एक और question four year से यहाँ पे आपको देखने को तो बहुत बड़ा chapter है, इसके solution भी काफी बड़े होते हैं, बट easy होते हैं, अगर आपने इक बाद पैटन समझ लिया, then you can easily score, ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने exactly three PDF upload किया, eight marks के जो questions आएंगे, उनको, यहाँ पे दो eight marks से question थे और एक six marks से question था, तो आपको simply का करना, कुछ कोई बुक पढ़ने की जूरत नहीं है, simply यहाँ पर जाईए, इस पीडियाप पर, eight marks से जितने question है, eight marks से जितने question मैंने दिरिखें सारे कर लीजे, exam में exactly यही question आपको देखेंगे, इसके बाहर का कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है, so this is all about कि कैसे आप आपको दोस्तों यह prepare करना है, और हमने बहुत बैतरी course बनाई है, इसके लिए इनी सारे subjects इसमें included है, जो भी crash course है, मैंने आपको बताया था, के अंदर में आपको free video access भी दे रहा हूँ, सारे subjects, अगर आपको चाहिए, आप अपने email addy भेज सकते हैं, और अगर आपको video में क्या क्या डाइग्राम में mistake नी करनी, जो local book की होते हैं, हमनोंने पूरे standard book से solution आपको दिये हुए, और इसके अंदर M3 का पूरा access आपको video को मिलेगा, paper set मिल रहा है, जो 99% accurate है, वही question exam में देखने को मिलेंगे, और सारे chapter wise PV IQ solution के साथ हमने upload कर रखे हैं, तो enroll करने के लि लिंक दे रहे हैं, यहां से आप अक्सेस कर सकते हैं, दोसों यह M3 का मैंने आपको बताया कि यह model paper क्या आपको help करेगा, जो भी chapters है, अभी इसे में read करके बताऊ, उसमें बहुत बढ़ी बात नहीं है, आप खुद इसको अच्छे से analyze करेज़े, देखी topic wise क्या distribution रहने वाल यहां से मिलने थों से easy topic है, वहां से आप easily scores कर सकते हैं, मतलब बिना कुछ जादा effort डाले, ठीक है, मिलने थों से बहुत ही easy topic है, और उसके बाद अगर आप देखेंगे, यहां पर complex variable पे तो जो पहला question है, वहां पर analytic है की लिए check करो, या उसके property की base पे question five marks के यहां पर आप यह दोस्तों है complex variable, जो easy chapter है, उसका distribution, इस तरह आप topic wise बिटागे, जैसे topic select के लिए जैसे अभी मिने आप बता दिया आपको, कि complex variable से मिलने थमसन पहेंगा, तो मिलने थमसन में जितने questions में को अच्छे से देख लीजे, ताकि exam में आप अच्छे से एक्समान सका देगे, अगर कोई question ऐसा है कि जो 1900 में पूछा गया है, बहुत पुरानी question है, वो आपको करने की जुरत नहीं है, अगर आप 22-24 का exam prepare कर रहे हैं, तो आसे 10 साल मतलब 2010-11 मतलब 10-11 मतलब बहुत ज्यादा हो गया, मतलब 2015 के बाद से question practice कर सकते है, तो यह 14-15 के बाद से question practice कर सकते है, इसमें कोई भी error वगर आपको देखने को लिए, तो this is all about M3 का क्या है दोस्तो model paper, और ऐसी में भी M3 पे और वीडियो से लाओगा, important questions के हम लोग जो है topic पे discussion करेंगे, solution भी discussion करेंगे, और कैसे pass वगर करना, उसके tricks वगर अबे भी मैं discussion करूँगा, इस वीडियो में को आपक झाल एal झाल मुझा झाल आपको झाल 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 सोबचाnewस के वापको नेकिन करिक वाइड मुझा जार आपको झाल झालिए्ड़।